हाई फ्रेंड्स, हमेंसे ज़्यादा थर लोग तो आजकल अपने घरों में बंद हैं, या कोईंटीन हुए में हैं, वर्ल्ड में इतना सारा कुछ उठा पठक चल रही है, तो अच्छे चीज यह है कि हम अपना पार्ट कर रहे हैं, घर में रहे के पर उससे एक प्रॉब्लम और भी हो जाते हैं कि अब घर में बैठे बैठे क्या करें, क्या करूं मैं तो मुझे लगा कि मेरे साथ भी वही चालेंज होने वाला है कि मैं क्या करूं मैंने क्या किया है कि मैंने एक नोट बनाया अपने फोन पर और उसमें मैंने लिखना शुरू किया कि मैं क्या क्या कर मैं उसमें लिख लेता हूँ और I was so surprised कि मैंने जब लिखना शुरू किया था तब मैंने ऐसे लिखना शुरू किया था अब उसमें 20 से ज्यादा चीजे हो गई है जो मुझे लगता है कि मुझे फ्री समय मिला तो मैं करना चाहूंगा तो मैं आपको अपनी वो चीजे पता दे Everest.com एक वेबसाइट उसको देखना चाहता हूँ मुझे एक मुवी सजेस्ट किया Irishman there is a Hindi movie जो मुझे बता लगा Good News जो मैंने अभी तक देखी नहीं है I also want to watch मेरे एक फेवरेट मुवी है Dungal वो अगर समय मिला तो देखना चाहूंगा there is a book Everest जो book का नामी Everest है अब चुकी मै करने का मन है तो मुझे जो भी भी Everest से connected चीज़े मिलती है मैं उसको जुरूर इंटरस के साथ देखना चाहता हूं या समझना चाहता हूं फी मेर को लगा कि कभी भी कुछ भी कर सकते हैं तो क्यों नहीं मैं dance move करके देखूं हालंकि मैं hill भी नहीं पाता हूं पर एक वो मैं breathing exercises देखना चाहता हूं YouTube पे stretching सीखना चाहता हूं कि बाड़ी को कैसे stretch कर सकते हैं foam rolling है hiking के tips हैं क्यों कि मैं hiking पर जाता हूं तो मैं देखना चाहता हूं hiking के tips क्या क्या होते हैं मैं एक नई property देखना चाहता हूं जहां पर मैं move हो सकूँ तो उसके लिए search कर सकता हूं मैं एक book लिख रहा हूं उसको मैं पूरी कर सकता हूं मैं social media पर connect करना चाहता हूं सीख रहा हूं उसको तो मेरे यही सब चीज़े इसके अंदर में लिखता जा रहा हूं तो होता है कि जब भी मेरे पस कुछ भी खाली समय होता है मैं इस लिस्ट में देख लेता हूँ कि मुझे क्या क्या options है और इसके लाव और भी options है जो मैं पूरी लिस्ट नहीं पढ़ सकता हूँ because यहाँ पर 29 आइटम्स हो गई है और 29 आइटम्स को करने के लिए मुझे कई हफते लग जाएंगे तो अगर आप लोग भी बोर हो रहे है तो आप भी सोचो अगर आप एक लिस्ट बनाना शुरू करो छोटी से ही शुरू करो कि यार यह मैं कर सकता हूँ अगर खाली हुआ तो and जब भी कोई चीज याद आए उसके अंदर लिखो and फिर देखो कि आप कितनी लिस्ट को पूरी कर सकते हो and हो सकता है यह लिस्ट आपकी अकॉंपलिश्मेंट लिस्ट बन जाए जब तक कि हमारे पास यह समय है जब हम घर पे बैचे हुए हैं तो मुझे लगता है बोर होने की बजाए या कुछ नहीं कर पाने की बजाए हम यह देखें कि हम क्या-क्या कर सकते है और क्या-क्या चीज़ें फिनिश कर सकते हैं अपने लाइफ में जिसके लिए हमें कभी समय नहीं मिला तो to be honest मेरे को बहुत खुशी है personally कि मेरे पास कुछ समय आया है जिसमें मैं वो चीजे कर सकता हूँ जो मैं हमेशा सोचता था करने की, एक्सप्लोर करने की, या सीखने की अभी उसके लिए समय मिल गया है So I'm quite happy कि मेरे पास ये opportunity आया है And I hope कि आप लोग भी इस opportunity को enjoy करें And see what you can do For example, अभी मैं क्या करने जाए रहा हूँ अभी मैं शाम हुआ है यहां Canada में And my house has a very good forest area I can see my house Last वाला गर जो है And this forest area So this is the forest area So I'm going to go inside Because it's so nice, so beautiful So quiet And I'm gonna enjoy my walk I also wish you all the best And I'm sure आप भी अपने समे को बहुत अच्छा यूस करेंगे चलिए फिर बात कहते हैं Bye-bye